हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों गुट मॉनिंग सुप्रभास आज नाग पंचमी का दूसरा दिन है यानि तीन अगस्त है और बरसात का सीजन चल रहा है दोस्तों तो मैंने सुचा कि क्यों ना आप भी बहुत सारे पौधों की कटिंग लगाएं बरसात में जो कटिंग बह हैं लगभग बीस कटिंग मैंने लगा रखी है और यह कटिंग मैंने पंदरा जुलाई के और तीस जुलाई के बीच में लग है नमर एक पर देख पा रहे हैं यह जो रहा की छोटी वली ब्राइटी है मुष्च circuit हैं कि यह कटिंग माने लगभग बदा जुलाई के आदत लगाई थी आप देख पा रहे होंगे यह ग्रो कर रही है इसमें छोटे छोटे नने नने सी कलियां आ रही है तो इस तरह से यह कटिंग मेरी ग्रो कर गई है और अभी आज आप देख पा रहे होंगे पंद्रा अठारा दिन में यह ग्रो कर गई है इस तरह से मैंने यह गुल और मौसम बरसात का है तो मौस्टली सारी कटिंग चल जाती ये मैंने डबल चान्दी की कटिंग लगाई थी लगभग दस दिन पहले और इसमें आप देख पा रहे होंगे छोटी छोटी कलियों के लब कलियों के बर्ट बन रहे हैं भी आई नहीं है लेकिन आ जाएंगी ये एक जोरा की दूसरी बराइटी है मेरा चौथा प्लांट जो है ये एक जोरा की दूसरी बराइटी है ये डिफ्रेंट कलर है ये लाइट फिंक कलर है और इसकी देखे ये भी ग्रो कर रहा है इसमें दो पत्तियां आपको दिख रहे होगी यह पांचवाँ प्लांट है मेरे पास इसनेक प्लांट नहीं है नाग चंपा है यह सौरी यह नाग चंपा का पौधा मैंने अभी दो दिन पहले कटिंग से लगाया है यह भी ग्रो करेगा इस तरह से आप बर्सात में कटिंग लगा सकते हैं मेरा कहने को अनलब यह है कि यह आपको देख पा रहे होगे यह मोर पंखी की कटिंग है यह भी लगवर 10-12 दिन हो गए है और इसमें छोटे छोटे ग्रेन कलर के बर्स आ रहे हैं बीच बीच में तो यह भी 80% आप इसको भ और यह तो सबको पता है आराम से चल जाती हैँ अब कभी भी लगाई है ऑच मैंने अभी बर्सात के सीजन में लगाए है यह मैंने कृसमस ट्री मैं इसंवल इसकी कटिंग में लगा utry कर रही हूं अब इससे पहले मैंने कटिंग कभी नहीं लगा यह आ और यह ias हैं भी 5 या 6 दिन हुए हैं मैं इसको ट्राइ कर रहा है इस बार है और उसके बाद नेस्ट प्लांट है मेरा सद्धा बाहर का है और यह मैं यह सद्धा बाहर की मां फांच से च्सफे वरायटी लाकर इसकी कटिंग में लगाई हूँ और यह सारी कटिंग ग्रो कर क्युिंग यह लिंक कर्वाटं एक सारी चल गयू है और उसके बाद यह यह तो गिफेड़ यह मैंने नहीं लगाईς और च detach है वो मेरा आता है सफेज चमपा का सफेज चमपा का भी पौधा मैंने कटिंग से लगाया था ये सफेज चमपा की कटिंग मैंने लगाया थी लगभग एक महने पहले ये मैंने लगाया था जोन में और ये कटिंग ग्रो कर रही है आप देख पा रहे हैं इसमें नई जो पत्ति कि आगो इसके बाद ये पौधा कि अ मेरा करॉटोन का प्लान्ट और यह इसकी बहुत साजी बुट अलती हैं आप मौGo चिक्टिए के नर्सरी ने इसके कट छोती हैं और ये बहुत ही षे फ़ प्लांट कि ये कि वह सचाए लिए अ कि यह ड़िफा की ब्रैइटी है और इसकी दो तीन ब्राइटी आती है जो मैंने लगाई हुई है यह ब्राइटी इसकी और इसकी मेक्रिणять भी आती है iki यह जड़ प्लांट है आप देख पा रहे होंगे इसको लगई प्लांट भी कहते हैं इसकी मैंने छोटी छोटी बर्थ इसी पॉर्ट में मैंने लगा दिया है और यह सारी लगबग ग्रो कर रही है जब थोड़े ग्रो हो जाएंगे तब मैं इसे दूसरे पॉर्ट में ट्रा इसके लगए है और यह कृटी मेरी देख रहे हो गी इसमें नए नए वर्ट आरे हैं ग्रीन कलर की पहले पूरा पॉधा सोगे अब उसकी वात ग्रोग रहा रहा है इस तरह मैंने यह मेंधि किटिंग लगाई है इसके बाद आप देख पा रहे होंगे ये मेरी बेगम भोलिया कि ये मेरा उसकी कटिंग है कनेर की ये पिंक का डबल कनेर है पिंक के फ्लावर आएंगे वो भी डबल लेयर की फ्लावर होते हैं ये बहुत ही खुबसूरत होते हैं कनेर के यह कटिंग भी मैं रोड की किनारे से लाक की लगाई हूं रोड की किनारे लगभग डिवाइडर वगएरा के पास लगे रहते हैं वहां से मैं लाक की लगाई हूं यह कनेर की कटिंग और इसकी फ्लावर बहुत खुब सूरत होते हैं इस तरह से मैं यह सारी कटिंग लगाई थी ये कटिंग में चल रही है इस तरह से ये सारी कटिंग मैंने लगा लिये हैं लगभख 20 कटिंग हो गई है और आप देख पा रहे होंगे दोस्तों मैंने जहां भी मुझे जो कटिंग दिखी बरसात का मौसम भी चल रहा है और जहां मुझे जो कटिंग दिखी मैंने लाके लगा दी, इसलिए मैं आपको भी बोल रहे हूं कि आप भी कटिंग से पौधे तयार करिए खुद को भी अच्छा लगेगा और पैंदे की भी बचत होगी इसमें ते कोई प्लांट ऐसा नहीं है जो 50 रूपी से कम का आ रहा हो इसलिए आप कटिंग कर सकते हैं अपने आप घर पे और अच्छे पौधे तयार कर सकते हैं इसलिए मेरा यही मानना है कि आप एक बार ट्राई जरूर करिएगा और दोस्तों मैं कहना चाहूंगी कि अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो यूजफुल लगा हो तो मैं चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा वीडियो को लाइक और सेर कर दीजिएगा और बाकी ऐसे मैं और सारे वीडियो आप तक पहुंचाती रहूंगी दोस्तों मैंने दो चाहर कटिंग और लगाई हुई है चलिए मैं आपको वो कटिंग भी दिखा रही हूँ मैं आप देख पा रहे हूँ है मैंने सारा कुछ जुगार से ही कर रखा है ज्यादा पैंसे नहीं खर्च कर रही है फालत हुए तो मैं जब मैं सारे पौदे तयार हो जाएंगे तो हो सकता है मैं भी मैं पौट खरीती हूँ या बनाती हूँ ये मुझे भी नहीं पता लेकिन देखिए मैं क्या करती हूँ चलिए फिर और जो मैंने कटिंग लगा रखी है मैं उन्हें दिखाती हूँ आपको ये मैंने गुडहल की ही विसकस की कटिंग लगाई है और ये कटिंग मैंने कहीं और नहीं ग्रो की है इसी पौर्ट में नीचे लगा दिया है और आप देख पा रहे हूंगे रेड कलर का इसका कलर बहुत ही प्यारा है इदम खुला वाला रेड है लाइटिंग वाला रेड और बहुत ही सुन्दर लग रहा है यह मेरा सबसे अच्छा पोधा है इसकी कटिंग मैंने लगाई है यह मैंने वाइट कनेर की कटिंग लगाई है यह डिफिन वेक्या की कटिंग नीचे लगी है गमने में मैंने साइड साइड में इसी में लगा दिया है थोड़ा सा और ग्रो कर जाएगी उसके बाद मैं ट्रांसफर कर लूँगी इसे इस तरह से मैंने लगभग बीस कटिंग लगा रखी है दोस्तों दोस्तों इस तरह से मेरा जो अगला पौधा है ये पैलीडा है परपल कलर का और ये भी एलो वीरा की तरह ही मने प्लांड की तरह ही ग्रो करता है और मैंने ये दोनों पौधे साथ में ही लगा दिये हैं ये मने प्लांड की कटिंग मैंने लगाई है और ये पैलीडा परपल कलर वाला मैंने लगाई है इसकी बहुत सारी वराइटी आती है आपको ये भी लगा सकते हैं आपको जो मिल जाए आसानी से आपको लगाईएगा दोस्तों इस तरह से मैंने अपनी सारी कटिंग आपको बाकि आप यह कटिंग आप एक बार ट्राइज जरूर करिएगा सारी कटिंग यह वो पौधे हैं जो जिसमें मैंने कोई केमिकल नहीं डाला है कुछ नहीं योज किया हैं फिर भी यह ग्रो कर रहे हैं तो यह बहुत आसानी से उगने वाले सारे पौधे हैं आप यह वर ट्रा बाकि आपकी मर्जी अगर नहीं अच्छा लगाओ तो मत करिएगा दोस्तों इस तरह से जो मैं अगली कटिंग लगाने वाली हूँ यह जट रूफा का प्लांट है और आप देख पा रहे हूंगे इसमें बहुत ही सुन्दर कलर के पीछ डार्क पीछ कलर की फ्लावर आ रहे हैं छोटे छिटे फ्लावर आते हैं पौधा इसका लगभग पांच से 10 फिर तक हो जाता है लंबा और मैं आज यह कटिंग अभी मैंने लगाई नहीं है मैं आज यह कटिंग लगाने वाली हूँ यह पौधा मुझे कहीं देख गया मैं इसकी कटिंग ले आई हूँ और मैं आज इसकी कटिंग लगाऊंगी दोस्तों इस तरह से मेरा कहना यही है कि बरसात का मौसम है और यह बहुत ही खुबसूरत प्लांट है तो आप कटिंग जरूर लगाईएगा मिट्टी सब को आराम से मिल जाती है लगबख पौदे कहीं न कहीं दिखी जाते हैं तो आप अगर कटिंग लगाएंगे तो आपको अच्छा लगेगा सबसे बड़ी बात यह है आप खुछ से पौदे तयार करेंगे पैसे की बचत भी होगी और रही बात में वेडियो की तो अगर पसंद सब्सक्राइब करेंगा नहीं पसंद आता है तो कोई बात नहीं थीक दोस्तों यहां तक वीडियो को देखने के लिए धन्य बात